भाईयों और बहनों, भारत सरकार राज्य के विकास से देश के विकास के मंतर पर विश्वास करती है। राजस्थान देश के सबसे बड़े राज्यों में से एक है। राजस्थान भारत के शौरिय, भारत की धरोहर, भारत की संस्कृति का वाहक है। राजस्थान जितना विक्सित होगा, उतना ही भारत के विकास को भी गती मिलेगी। और इसलिए हमारी सरकार राजस्थान में आदूनिक इंफ्रास्ट्रक्चर पर सबसे अधिक बल दे रही है। और जब मैं आदूनिक इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करता हूँ, तो इसका मतलब सिर्फ रेल और रोड ही नहीं होता। आदूनिक इंफ्रास्ट्रक्चर शहरों और गाउं में कडेक्टिविटी बढ़ाता है, दूरी कम करता है। आदूनिक इंफ्रास्ट्रक्चर समाज में सुविधाएं बढ़ाता है, समाज को जोडता है। आदूनिक इंफ्रास्ट्रक्चर डिजीटल सुविधाओं को बढ़ाता है, लोगों का जीवन आसान बनाता है। आदूनिक इंफ्रास्ट्रक्चर विरासत को बढ़ावा देने के साथ ही विकास को भी गती देता है। जब हम आने वाले 25 साल में विक्षीत भारत के संकल्प की बात करते हैं, तो उसके मूल में यही इंफ्रास्ट्रक्चर एक नई ताकत बन करके उभर रहा है। आज देश में हर तरह के इंफ्रास्ट्रक्चर पर अभूत पुर्व निवेश हो रहा है। अभूत पुर्व गती से काम चल रहा है। रेलिवे हो, हाइवे हो, एरपोर्ट हो, हर छेत्र में भारत सरकार हजारों करोड रुपिये निवेश कर रही है। इस साल के बजेट में भी भारत सरकार ने इंफ्रास्ट्रक्चर पर दस लाग करोड रुपिये खर्च करना तह किया है। झाल झाल